लक्ष्मण जू बड़ा मंदिर में मलूक पीठाधीश्वर महाराज राजेंद्र दास जी का आगमन हुआ, जिसमें हजारों भक्तों ने मलूक पीठाधीश्वर महाराज के दर्शन कर आशीर्वाद लिया। वृंदावन धाम से आए मलूक पीठाधीश्वर महंत राजेंद्र दास महाराज जी का कल नगर में आगमन हुआ, जिसमें शिष्यों ने महाराज जी की अगवानी की। सर्वप्रथम महंत राजेंद्र दास जी महाराज ने लक्ष्मण जू बड़ा मंदिर एवं गुफा वाले हनुमान जी के पुष्प नक्षत्र में दर्शन किए। इसी क्रम में महाराज जी के दर्शन करने के लिए बाहर से सैकड़ों भक्त लोग आए थे। वहीं मंदिर चौक प्रांगण में महाराज जी ने सभी भक्तों से चर्चा की एवं भक्तों ने महाराज जी की आरती उतारकर आशीर्वाद लिया। पत्रकार चर्चा के दौरान महाराज जी ने कहा कि गाय बेसहारा घूम रही है, इसमें हम और आप ही दोषी हैं, क्योंकि गायों को दूध निकालने के बाद उसे हम खुला छोड़ देते हैं, जिससे आए दिन घूम रही गाय वाहनों से घायल हो जाती है। यह बड़ी शर्म की बात है। लिधौरा से शिवम गुप्ता की रिपोर्ट।
उनके मूल में हम ही लोग तो हैं। गाय तो गांव घर में किसान की ही गाय थी, गैया उन्होंने खोल दी अपने घर से, बा, बाड़े से। गैया बेचारी क्या करे, कहाँ जाएगी। इस कारण से सभी को पुनः गायों का अपने अपने घरों में पालन करना चाहिए, देसी गाय का, और गो आधारित कृषि करनी चाहिए, जिससे गोबर गोमूत्र का उपयोग करके खेती को उपजाऊ बनाया जा सके। तो ये जो भटकने वाली बात है निराश्रित गोवंश की, वो समस्या समाधान हो जाए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।